बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यह हमने dudhi ke theple बनाने के लिए दूधी खुरस ली है। हरी धनिया बारीक काट लेंगे, अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे, मिर्ची को बारीक बारीक कट कर लेंगे, दो प्याज भी हमने खुरस लिए हैं। अब अब इसमें पाउडर मसाला मिलाएँगे, जिसमें नमक, हल्दी, धनिया ज़ीरा और मिर्ची डाल देंगे। ये हमने इमली भिगो कर रखी थी, इसका मसल कर पानी निकाल लिया है। अभी इसमें गुड़ मिला दिया हमने। सिर्फ दो से तीन चम्मच पानी में गुड़ इमली का पानी बना लेना है और इसमें डाल देना है। इसमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। अब इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और इन सबको मिक्स कर देंगे। ये सब मिक्स हो चुका है। अभी इसमें हम जवारी का आटा मिलाएंगे। इसमें पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ताकि दूधी का बहुत सारा पानी निकलता है तो उसी से हमारा आटा तैयार हो जाएगा। तो हम थोड़ा-थोड़ा करके आटा मिलाएंगे। ये और नरम है तो इसमें और हम थोड़ा आटा मिलाएंगे। ये देखिए इस तरह अच्छी तरह से मसलेंगे। इसमें थोड़ा सा और आटा मिला देंगे और बहुत ही स्मूथ डो तैयार कर लेंगे। अभी इसमें हम एक चम्मच जितना ऑयल मिलाएंगे। ये कुकिंग ऑयल है, इसमें हमने मिला दिया और सबको अच्छे से मसल लेंगे। ये हमारा डो रेडी हो गया है। अभी हम पोलपट पे कपड़ा बिछाएंगे, कॉटन कपड़ा बिछाएंगे, इस पे पानी छिड़केंगे। कपड़ा गिल्ला है और फिर भी इस पे पानी छिड़क कर इस तरह आटे की लोई रखना है। इस पे प्लास्टिक रखकर बेलन से बेल लीजिए। ये हमें कितना मोटा पतला चाहिए हम बेल सकते हैं। ये हमें मीडियम रखना है, जैसे हम रोटी बनाते वैसे ही बनाना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं और पतला भी नहीं। तो रोटी की तरह हम इसे बेल लेंगे और नॉन स्टिक तवे में दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी thepla होते हैं, अचार के साथ, दही के साथ, टोमेटो सॉस के साथ खाए जाते हैं। चाय के साथ भी खा सकते हैं आप। तो आप भी ज़रूर बनाइए, कमेंट करके हमें बताइए कि आपको thepla ये कैसा लगा। और इसी तरह आप भी बनाइए। इसको ज़्यादा अच्छा बनाना चाहते हैं तो इसमें आप दो चम्मच तिल डाल सकते हैं, तो और भी टेस्टी बन जाएगा और दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। तो हमारे टेस्टी टेस्टी lauki ke parathe तैयार है। खाइए, खुश रहे, दुआ में हमें याद रखिए। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।